हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं स्वस्थ और मस्त ही होंगे। मैं नीरज शर्मा आज एक और नया चैप्टर लेकर आ गया हूं आप लोगों के सामने। चैप्टर का नाम है पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन। आप देख पा रहे हैं चैप्टर का नाम है पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस। ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इजी चैप्टर है ये हमारे सिलेबस का। मगर चैप्टर स्टार्ट करूं उससे पहले आज की ज्ञान की बात तो सुन लो यार। ज्ञान की बात कुछ ये है कि एक पत्थर चोट खाकर कंकर कंकर हो गया, एक पत्थर चोट खाकर कंकर कंकर हो गया, और एक पत्थर चोट सहकर शंकर शंकर हो गया। तो जब एक मूर्तिकार कभी आ, कोई शिल्प कला या मूर्ति बनाता है तो वो पत्थर के ऊपर चोट मारता है छोटी सी छेनी हथौड़ी से, तो बहुत से पत्थर क्या होते हैं, चोट खा खा करके टूट जाते हैं, कंकर कंकर हो जाते हैं। लेकिन जो वो सारी चोटें सह जाता है वो क्या बन जाता है, शंकर। मतलब भगवान शंकर की मूर्ति पत्थर से ही तो बनी ना। तो देखो तुम मतलब फर्क समझो बात का, अगर चोट खाकर आप बिखर गए तो फिर कोई मतलब नहीं, आप वेस्ट हो जाओगे। लेकिन चोट सहकर आप, अगर आपने चोट सह ली सारी की सारी, तो आप शंकर हो जाओगे। समझ रहे हो ना बात, मतलब कितनी प्रतिष्ठा, मान सम्मान सब मिल रहा है। तो इसको आप अपने जीवन से जोड़ो कि दुख, दर्द, तकलीफें तो हमेशा आती हैं यार, मगर उनको सहना, सहकर उनको से लड़ना और आगे बढ़ते रहना, यही तो सबसे असली बात है। ठीक है, तो इसी ज्ञान की बात को और आगे बढ़ाते हैं और हमारे चैप्टर की बात करते हैं बच्चों, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस। ठीक है, देखो आपने नाइन्थ क्लास में linear equation in two variable तो पढ़ा हुआ है। ठीक है, तो आपको अच्छा खासा आइडिया है मतलब लीनियर इक्वेशन का। ठीक है, लीनियर इक्वेशन की बेसिक की बात करूंगा, आपको पता है लीनियर इक्वेशन क्या होती है, डिग्री वन होनी चाहिए, है ना। लीनियर इक्वेशन की डिग्री क्या होती है, वन होती है, पता है आपको ये बात। दो वेरिएबल की बात आपने नाइन्थ क्लास में कर ली, उनको प्लॉट करना भी सीख लिया था इवन आपने। ठीक है, नाइन्थ में इतना सबको तो बता देते हैं। अब लीनियर इक्वेशन में हम यहां पर बात करते हैं पेयर की, है ना। यहां पर जो वर्ड आ रहा है पेयर, पेयर वर्ड आ रहा है, इसका मतलब हुआ मेरे बच्चों, ठीक है, ये पेयर वर्ड जो यहां आ रहा है, पेयर मतलब ऑब्वियसली पेयर है तो मतलब जोड़ा, अकेले को तो पेयर कभी कहते नहीं ना। पेयर का मतलब क्या होता है, जोड़ा, मतलब दो की बात होने वाली है यहां पर। ठीक है, तो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन की बात करेंगे, दो इक्वेशंस रहेंगी हमारे पास, ठीक है, उनके यहां पर बात करने वाले हैं। एक की बात आपने नाइन्थ क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ ली, अब दो की बात करेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। बस यहां पर मेन चीज जो है लीनियर इक्वेशन। ठीक है, लीनियर इक्वेशन के बारे में बस इतना सा बताना चाहूंगा फिलहाल तो कि डिग्री जो होती है वो क्या होती है, degree of linear equation is one. पता है ये बात आपको, डिग्री ऑफ लीनियर इक्वेशन क्या होती है, वन होती है। ये तो पॉलिनोमियल में पढ़ लिया ना यार आपने, पॉलिनोमियल में हमने पढ़ा था डिग्री वन होगी तो लीनियर, टू होगी तो क्वाड्रेटिक, थ्री होगी तो क्यूबिक, बाई क्वाड्रेटिक, ये सब वहां पढ़ लिया। तो यहां पर बात कर रहे हैं d is equal to one का मतलब है डिग्री वन जिसकी होती है, जिस इक्वेशन की डिग्री वन होती है उसे हम क्या कहते हैं, लीनियर इक्वेशन। क्लियर है बात? तो इसी का अब हम आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, चलिए बच्चों तो देखते हैं, ठीक है, लीनियर इक्वेशन की बात हम कर रहे हैं, क्या होती है पहले एक बार देख लो। An equation of the form x plus b y plus c is equal to zero, ये जनरल या स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, हमने नाइन्थ में भी पढ़ा है, मैं फिर दोबारा बता रहा हूं आप लोगों को ताकि आपको पता रहे चीज, ठीक है। Where a b c all are real coefficients, ठीक है, ए, ये जो ए दिख रहा है आपको, ए बी सी सारे के सारे क्या है, रियल नंबर्स हैं, कॉन्स्टेंट्स हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है आप लोगों को मेरी? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। And a square plus b square is not equal to zero. बच्चों ये मतलब ए और बी दोनों एक साथ जीरो नहीं होने चाहिए, कुल मिलाकर के यही बात है इसका, ठीक है। ऐसे स्टाइल में लिख दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, मगर a square plus b square not equal to zero का मतलब ए और बी दोनों के दोनों एक साथ जीरो नहीं होने चाहिए। क्लियर हो गई मेरी बात, समझ में आ रही है आपको? अब आगे बढ़ो, ठीक है। यहां से देखो, known as a linear equation in two variable x and y, दो वेरिएबल है मेरे बच्चों, एक्स और वाई, ठीक है। इक्वेशन तो दोनों तरह से होता है, एक वेरिएबल में भी हो सकता है, टू वेरिएबल में भी हो सकता है। हम तो टू वेरिएबल की बात करने वाले हैं बच्चों, ठीक है। Its graph is always a straight line, ये बात आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखी है भाई, बहुत ध्यान से ये वाली बात आपने नाइन्थ क्लास में बहुत अच्छे से घोट घोट के पढ़ी है, घोट घोट के समझते हो ना, मतलब बहुत ज्यादा क्वेश्चन किए होंगे यार, पूरा का पूरा एक चैप्टर है इसके ऊपर, है ना, वहां पे ग्राफ व्राफ प्लॉट किए होंगे आपने बहुत सारे, ठीक है। यहाँ भी होते हैं, खैर वो भी सीखेंगे हम। तो स्ट्रेट लाइन होता है ग्राफ किसका, लीनियर इक्वेशन का। आगे क्या लिखा हुआ है सुनो, a pair of values of x and y which satisfy the equation ax plus by plus c is equal to zero, वो कंडीशन दी हुई है, ठीक है, is called solution of the equation. Solution of the equation भी आपने वहां पर पढ़ा हुआ है, ठीक है। सॉल्यूशन कैसे निकालते थे? अच्छा, वहां पर एक इक्वेशन होती थी एक्स और वाई दो वेरिएबल में, ठीक है, तो आपको पता है वहां कितने सॉल्यूशन निकलते थे, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस निकलते थे, पता है ना आपको ये बात। तो यहां पर भी सॉल्यूशन की बात कर रहा है। अब यहां पर चूंकि हम पेयर की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हमारे पास दो इक्वेशंस होंगी बच्चों, ठीक है, हमारे पास दो इक्वेशंस होती हैं और दोनों के ग्राफ प्लॉट किए जाते हैं, ठीक है। तो पहले सिचुएशन समझ लो, क्या सिचुएशन है। The general representation of a pair of linear equation, two variable से x and y is given by, ठीक है, दो वेरिएबल हैं x और y हमारे पास और दो अब हमारे पास इक्वेशन। देखो पेयर की बात हो रही है यार बच्चों, तो पेयर तो लेना पड़ेंगे ना, तो हमने स्टैंडर्ड फॉर्म ले लिया, a one x plus b one y plus c one is equal to zero, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. समझ में आ रही है मेरी बात? तो ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई, ये सेकंड इक्वेशन हो गई। वो where a one b one c two a two b two c two are the real numbers, इनमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और a one square plus a two square not equal to b one, वही कंडीशन है सारी जो मैं पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो बच्चों जब हम इन्हें प्लॉट करने जा रहे हैं, देखो हम यहां पर बच्चों इनके सॉल्यूशंस की भी बात करेंगे और इनके ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की भी बात करेंगे, दोनों तरीके से समझने वाले हैं चीजों को बहुत अच्छे से, बहुत स्लोली स्लोली। याद रखना मैं इस चैप्टर में आपको केवल और केवल वही पॉइंट्स बताने वाला हूं जो इस पूरे चैप्टर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जिन पे क्वेश्चन आते हैं या आए हुए हैं, मैं सारी वही बात करने वाला हूं, ठीक है। जो क्वेश्चन मैं यहां करवाऊंगा आपको इसमें, वो क्वेश्चंस भी कुछ क्वेश्चन उनमें पहले आए हुए क्वेश्चंस करवा रहा हूं, याद रखना ये बात, ठीक है। बढ़ जाएं आगे, चलो देखो तो हमारे पास बच्चों जनरल रिप्रेजेंटेशन हमने कर दिया है, दो इक्वेशंस आ गई हैं हमारे पास, a one x plus b one y plus c one is equal to zero और सेकंड है मेरे प्यारे बच्चों a two x plus b two y plus c two is equal to zero. Conditions आपको पता है, a one b one c one, a two b two c two जो है वो सबके सब रियल नंबर है। A one square plus b one square is not equal to zero, ये बता दिया मैंने क्यों जीरो नहीं होने चाहिए दोनों केस में, है ना, यहां पर भी और यहां पर भी, क्योंकि देखो एक्स और वाई दोनों एक साथ जीरो नहीं होने चाहिए यार। अगर एक्स, एक्स और वाई दोनों जीरो हो गए तो c one is equal to zero, ये कोई इक्वेशन रही क्या बताओ, आप खुद सोचो। लीनियर इक्वेशन रहेगी कब, जब डिग्री वन हो, और डिग्री किसकी देखते हैं, वेरिएबल की देखते हैं, तो वेरिएबल तो हो एटलीस्ट एक्स या वाई, कोई तो वेरिएबल होना चाहिए ना। अगर दोनों के दोनों उसमें प्रेजेंट नहीं है तो फिर लीनियर इक्वेशन रही का, फिर तो ये सी वन सी वन रह गया बस, उससे बात बनने वाली है नहीं, ठीक है। तो एट अ टाइम दोनों जीरो नहीं हो सकते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल बेसिक सी बातें हैं जो आपको समझ में आ गई होंगी मेरे ख्याल से, ठीक है। इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, बहुत बेसिक सी बात पढ़ी है हमने बच्चों, है ना। लीनियर इक्वेशन आपने नाइन्थ में एक पढ़ी थी, यहां पे हमने दो पढ़ ली है, ठीक है। आगे बढ़े, चलो तो अब देखेंगे हम सीधा इनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। जब आप इन इक्वेशंस को प्लॉट करोगे ना, अब देखो प्लॉट करना तो आपने बहुत अच्छे से सीखा है यार, देखो उसमें आपको मतलब आना चाहिए इतना, नाइन तो पढ़ पढ़ा कर आए हो सब लोग। क्या होता है याद करो, कैसे प्लॉट करते थे, याद करो याद करो। इक्वेशन होती थी, जैसे मान लो ये एक इक्वेशन थी a x plus b y plus c equal to zero, उसमें आप क्या करते थे, एक वैल्यू तो आप खुद मान लेते थे, एक्स की वैल्यू मैंने मान ली भाई जैसे टू, तो वाई की वैल्यू आप जैसे उसमें जो भी वैल्यू पुट करते थे तो वाई की वैल्यू निकल के आती थी, यही होता था ना। एक वैल्यू तो खुद पुट करोगे, दूसरी वैल्यू अपने आप आएगी, हाँ या ना, सही कह रहा हूं ना, झूठ थोड़ी बोल रहा हूं यार, यही तो बता। और आपके टीचर ने जो भी जिसने भी आपको पढ़ाया होगा उसने क्या बोला होगा कि भैया एटलीस्ट थ्री वैल्यूज कम से कम निकाल लो, है ना, थ्री वैल्यूज से अच्छा आइडिया लग जाता है। टेबल बनाते थे, एक्स और वाई लिखते थे, है, उसमें एक्स की वैल्यू हम डालते थे तो वाई की आ जाती थी, या वाई की हम डालते थे एक्स आ जाता था, याद है ना ये बात। और तीनों के तीनों जैसे वैल्यू निकल जाती थी, आप उसको फटाफट से ये बनाया ग्राफ व्राफ प्लॉट कर दिया, एक्सेस बना बुनू के प्लॉट करते थे, यही करते थे। बहुत इजी काम था, बहुत इजी है ना। सॉल्यूशन निकालना भी बहुत इजी होता है, एक वैल्यू खुद डाल रहे हो दूसरे अपने आप आ रही है, तो ग्राफ तो बहुत इजीली प्लॉट हो जाते हैं। अब मैं वो ग्राफ बनाना यार डायरेक्ट सिखा नहीं रहा हूं आपको, क्योंकि वो आपको आता है। मैं ये बात कर रहा हूं कि जब दो इक्वेशंस को हम एक ही ग्राफ पर प्लॉट कर रहे हैं, याद रखना बच्चों पेयर की बात हो रही है ना यार, इस चैप्टर में हमारे पास पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस है, तो हम दोनों इक्वेशंस को जब एक ग्राफ के ऊपर प्लॉट करते हैं तब क्या क्या कंडीशन बनती है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो देखना क्या कंडीशंस बन सकती हैं, देखो बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है अब यहां पे आपको, ठीक है। जब आप ग्राफ प्लॉट करते थे बच्चों, आपने सीखा है, देखो मैं सारी बात आपको पूरी याद दिलाऊंगा, आपने सीखा हुआ है, ठीक है। आपने पता है ऐसे आपको एक टेबल एक इक्वेशन दी जाती थी, फिर आप इस तरह से एक टेबल बनाते थे, याद करो है ना। यहां पर x होता था, यहां पर एक में y होता था, नाइन्थ में पढ़ा है ना यार, वैसे तीन वैल्यूज निकाल करके और फिर ग्राफ प्लॉट करते थे, है ना। तो अब यहां पर जब हम दो इक्वेशंस की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली दो इक्वेशंस है हमारे पास, तो दोनों के लिए ग्राफ बनेंगे और आएंगे तो दोनों के दोनों कैसे, स्ट्रेट लाइन ही आएंगे, भले कैसे भी हैं, क्योंकि वो तो हमने शुरू में ही बात कर ली कि लीनियर इक्वेशन का ग्राफ कैसा होता है बच्चों, स्ट्रेट लाइन होता है, पता है ये बात तो आपको, ठीक है। तो अब जब वो दोनों की दोनों लाइंस एक ही ग्राफ के ऊपर हम डाल रहे हैं, एक ही ग्राफ के ऊपर प्लॉट कर रहे हैं, तो क्या क्या कंडीशंस बन सकती हैं वो हम यहां पर देख रहे हैं। तो ठीक है, तो बच्चों ये तीन कंडीशंस सिर्फ और सिर्फ होती है हमारे पास जब आप दो लीनियर इक्वेशंस के ग्राफ प्लॉट करोगे, मतलब एक ही ग्राफ में दोनों को इक्वेशन को प्लॉट करोगे, दोनों के दोनों लीनियर इक्वेशंस स्ट्रेट लाइंस होंगी, आपको पता है। तो क्या रिलेशन हो सकता है, या तो वो दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे इंटरसेक्ट हो जाए, है ना, दोनों एक दूसरे को कट कर दें, जैसे कि इस ग्राफ में बताया गया है, दोनों लाइन एक दूसरे को इस पॉइंट पर कट कर रही है, पहली कंडीशन हो सकती है। दूसरी कंडीशन है कि दोनों पैरेलल हो जाए, है ना, अगर दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करें तो क्या हो सकती है, पैरेलल हो सकती है, है ना। फर्स्ट केस तो कि दोनों एक दूसरे को कट करें बच्चों, है ना। दूसरा केस क्या हो सकता है प्यारे बच्चों कि दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ पैरेलल हो जाए, पैरेलल हो गई मतलब एक दूसरे को कभी कट नहीं कर सकती। थर्ड क्या है, थर्ड केस भी है कि ओवरलैप ही हो जाए, समझ रहे हो, ओवरलैप मतलब एक के ऊपर एक, कोइंसाइड जिसे कहते हो आप, है ना। तो ये देखो ना, कोइंसाइड कर जाए तो भी ये कंडीशन भी मतलब पॉसिबल है। तो बस ये तीन कंडीशंस पॉसिबल है बच्चों। आप एक ही ग्राफ के ऊपर जब दोनों इक्वेशंस के ग्राफ को प्लॉट करोगे ना, तो दोनों का स्ट्रेट लाइन आने वाला है, ये तो कंफर्म्ड है हमारे पास। तो उन दोनों के बीच में क्या क्या रिलेशन हो सकता है, बस ये तीन रिलेशन हो सकते हैं। क्या क्या रिलेशन, फर्स्ट रिलेशन तो क्या हो सकता है प्यारे बच्चों कि दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर दे, या फिर दोनों एक दूसरे के पैरेलल हो जाए, या फिर एक दूसरे के ऊपर ही आ जाए, यानी कि ओवरलैप हो जाए। समझ में आ रही है मेरी बात? क्लियर कह रहा हूं ना, कोई अलग बात तो नहीं बोल रहा यार, जो दिख रहा है वो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। आता है ना आपको समझ में भी आ रहा है ना, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ठीक है। अब कुछ बातें देखो, वन सॉल्यूशन लाइन इंटरसेक्ट्स। देखो जब ये, अब देखो यार हम क्या है बच्चों कि हम सिस्टम की बात कर रहे हैं, एक सिस्टम है हमारे पास, दो इक्वेशंस है हमारे पास, लीनियर इक्वेशन है दो, दो वेरिएबल्स में, तो ये हमारे पास एक सिस्टम है। तो हम सिस्टम की बात कर रहे हैं कि ये सिस्टम कैसा है, सॉल्यूशन इसके होते हैं या नहीं होते हैं, ठीक है, सॉल्यूशन इसके हैं या नहीं है, बस ये बात कर रहे हैं। और अगर है तो कितने सॉल्यूशन है, ये हम यहां बात करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो देखो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन दोनों के दोनों स्ट्रेट लाइन एक पॉइंट पर कट कर रही है ना बच्चों यहां पर, तो मतलब इसका कितने सॉल्यूशन निकलने वाले, सिर्फ एक सॉल्यूशन निकलेगा। दोनों के बीच का कॉमन पॉइंट है ना भाई, जहां वो दोनों लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं वो दोनों का कॉमन पॉइंट हो गया ना, हाँ या ना, तो वो कॉमन पॉइंट ही क्या हो जाना है हमारा बच्चों, सॉल्यूशन हो जाना है, ठीक है।
तो ये पॉइंट हो जाएगा हमारा सॉल्यूशन। तो वन सॉल्यूशन होगा और लाइंस कैसी होंगी, इंटरसेक्ट। दोनों बातें अब आपके दिमाग में फीड रहनी चाहिए कि यार अगर लाइन इंटरसेक्ट कर रही है तो मतलब एक सॉल्यूशन निकलेगा, या आपसे कोई ऐसा कह दे कि भाई दोनों लाइन एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि यार एक सॉल्यूशन निकलेगा, मतलब लाइन इंटरसेक्ट कर रही होंगी। दोनों बात समझ में आई आपको? अगर आपसे कोई ये कहे कि वो जो दो लाइंस हैं वो एक, उनका एक सॉल्यूशन है, चलो पहले तो ये बोला गया कि एक सॉल्यूशन है, तो आपको पता लग जाएगा कि लाइंस क्या है, इंटरसेक्ट कर रही होंगी। या फिर आपसे उल्टा बोला जाए कि दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रही तो बताओ कितने सॉल्यूशन होंगे, तो आप कहोगे ओनली वन सॉल्यूशन। और सिस्टम कैसा होगा हमारा, कंसिस्टेंट, ठीक है, कंसिस्टेंट हो जाएगा हमारा सिस्टम। सिस्टम से मैंने आपको समझा दिया सिस्टम का यहां पर क्या मतलब है, ठीक है। दूसरा केस लो, जब दोनों की दोनों लाइन एक दूसरे के साथ पैरेलल में आ जाए। अब आपको भी पता है कि पैरेलल लाइंस तो एक दूसरे को कभी कट करती नहीं है, अगर उन्होंने कट ही कर दिया एक दूसरे को, इंटरसेक्ट ही कर दिया, तो फिर वो पैरेलल रही कहां, वो तो इंटरसेक्टिंग होगी ना। समझ में आ रही बच्चों आपको मेरी बात? चलिए आगे बढ़ो। तो दोनों लाइन अगर पैरेलल है तो अब जब वो पैरेलल ही होंगी तो एक दूसरे को कभी कट नहीं करने वाली, तो उनके बीच में कॉमन क्या रहा? कॉमन तो कुछ है ही नहीं। जैसे यहां पर देखो जब कट कर रही तो ये एक पॉइंट कॉमन आया था, ये तो पैरेलल है तो कुछ कट होगा ही नहीं, मतलब कुछ कॉमन है ही नहीं दोनों के बीच में। तो फिर यहां पर क्या आ जाता है, नो सॉल्यूशन, कोई सॉल्यूशन नहीं है, और लीनियर लाइंस आर पैरेलल। तो अब यहां पर भी मैं आपको वही बात सिखाने वाला हूं कि अगर आपको बोला जाए कि सिस्टम का कोई सॉल्यूशन नहीं है तो मतलब आपको समझना चाहिए कि यार दोनों लाइंस क्या होंगी, पैरेलल होंगी एक दूसरे के साथ, ठीक है, पैरेलल होंगी एक दूसरे के साथ। या फिर आपको यह बोल दिया जाए कि दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो आप समझ जाओगे कि कोई सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है, ठीक है ना। तो ये दोनों बातें आपको पता होनी चाहिए। और सिस्टम कैसा हो जाएगा, कोई सॉल्यूशन नहीं तो इनकंसिस्टेंट सॉल्यूशन हो, सिस्टम हो जाएगा आपका, ठीक है, कोई सॉल्यूशन नहीं निकलने वाला है। तो नो सॉल्यूशन तो लाइंस पैरेलल, या लाइंस पैरेलल तो कोई सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। क्लियर हो गई बात? समझ में आया मैंने क्या बोला? समझ में आ रहा है ना भैया? चलो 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 चलो, केस नंबर थर्ड देख लो। केस नंबर थर्ड क्या कह रहा है प्यारे बच्चों, कि लाइन एक दूसरे को ओवरलैप कर जाए। देखो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन, तो इस केस में क्या होगा, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। क्यों? खुद सोचो ना यार, जब दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर ही आ गई तो सारे के सारे पॉइंट से क्या हो गए, कॉमन हो गए ना, हाँ या ना? सारे के सारे। आप एक चीज सुनना, एक बहुत अच्छी चीज बताता हूं आपको। आपने सोचा है कभी लाइन का फॉर्मेशन होता कैसे? लाइन जो होती है आपको पता है इनफाइनाइट से आ रही है, इनफाइनाइट को जा रही है, है ना? समझ में आ रही है ना बात? इनफाइनाइट से आ रही है, इनफाइनाइट को जा रही है, लेंथ फिक्स नहीं होती इसकी, इनफाइनाइट लेंथ होती है। तो लेकिन लाइन होती क्या है एक्चुअली? देखो बच्चों क्या है, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये point, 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 ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, इन सब पॉइंट्स को जब हम इस तरह से मिलाते हैं ना, तभी तो एक लाइन का फॉर्मेशन होता है।
हाँ या ना? लाइन जो बन रही है वो एक्चुअली बनती किससे है? पॉइंट से ही तो बन रही है, है ना। पॉइंट सबसे छोटा जो पार्ट होता है ना वो पॉइंट ही है, आप ये समझ लो। तो पॉइंट्स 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 पॉइंट, जब हम उन पॉइंट्स को ज्वाइन कर देते हैं तो वो हमें एक लाइन नजर आने लग जाती है, ठीक है। तो अब आप खुद सोचो कि जब ये फर्स्ट लाइन तो ये है एक, और दूसरी लाइन भी इसके ऊपर ही आ गई, मतलब ये देखो दूसरी लाइन भी इसके ऊपर ही आ गई, तो सारे के सारे पॉइंट क्या हो गए? कॉमन हो गए, कॉमन हो गए सारे पॉइंट, तो बस फिर सारे के सारे सॉल्यूशन भी बन जाएंगे। तो जब आपको पता है कि लाइन की लेंथ इनफाइनाइट, मतलब वो इनफाइनाइट पॉइंट से बन रही है, तो इनफाइनाइट पॉइंट से कॉमन हो गए दोनों के बीच में, तो सॉल्यूशन भी कितने हो गए? इनफाइनाइट हो गए ना। देखो बात समझ में आई क्या? बात तो वही बोल रहा हूं, समझ में आनी चाहिए बस, ठीक है। और दोनों के दोनों कोइंसाइड करने वाली है, ठीक है। तो एक दूसरे के और ओवरलैप कर गई, कोइंसाइड कर गई, तो फिर सॉल्यूशन हो जाएंगे इनफाइनाइट। समझ में आ गई बात? तो आपको कंक्लूजन पता लगा हमारी, हमने क्या सिस्टम का, और अच्छा सिस्टम के बारे में बात कर ले, सिस्टम कैसा हो जाएगा? डिपेंडेंट, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। क्लियर है क्या? ठीक है, बात समझ में आ गई होगी आपको। अब आपको तीनों केस के बारे में बहुत अच्छे से बात क्लियर हो गई होगी कि जब भी आप पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन की बात कर रहे हो तो मतलब आप एक ही ग्राफ पे, एक ही ग्राफ पे दोनों लाइंस को पुट करने वाले हो, ठीक है। फिर दोनों लाइंस के बीच में रिलेशंस की बात करोगे तो केवल तीन रिलेशन पॉसिबल है। क्या क्या? कि या तो वो दोनों लाइंस जो हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर सकती हैं, या पैरेलल हो सकती हैं, या एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो जाए जिसे कोइंसाइड करना बोल देंगे, ठीक है। उसके साथ आपको यह भी पता लग गया प्यारे बच्चों कि जब दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं तो वन सॉल्यूशन बनने वाला है, एक कॉमन पॉइंट आ रहा है, मतलब एक सॉल्यूशन हो जाएगा। सिस्टम कैसा है? कंसिस्टेंट। जब दोनों लाइन एक दूसरे के साथ पैरेलल हो जाए, दूसरा केस हमने लिया कि दोनों लाइंस क्या हो गई एक दूसरे के साथ पैरेलल हो गई, और पैरेलल हो गई तो फिर no solution, no solution, parallel हो गई no solution, no solution, parallel. समझ में आ गई बात? उल्टा सीधा याद रखो। और थर्ड केस हमने लिया कि ओवरलैप कर गई, कोइंसाइड कर गई, तो मतलब सारे के सारे पॉइंट्स कॉमन है, तो मतलब आंसर्स भी सारे के सारे पॉइंट्स हो जाने, यानी कि सॉल्यूशन कितने हो जाएंगे उसके? इनफाइनाइट। समझ में आ गई बात? अनंत, अनंत तो आपको पता ही है क्या होता है, ना दाएं ना बाएं, ना आगे ना पीछे, ना ऊपर ना नीचे, मतलब अंत ही नहीं है जिसका। अनंत का मतलब क्या होता है? अनंत, जिसका कोई अंत नहीं है। समझ में आ गई बात आपको बच्चों? तीनों ग्राफ मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं, तीनों कंडीशंस आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दी कि क्या क्या पॉसिबिलिटी है। अब यहां पर एक चीज देखना बच्चों कि आपने जो इनके कॉफिशिएंट्स देखे ना, A one, A two, B one, B two, C one, C two, ये जो कॉफिशिएंट्स होते हैं ना, इनमें भी कुछ कंडीशंस होती हैं अलग अलग कंडीशन के हिसाब से। देखो ये, ये और ये, इन तीनों के हिसाब से अब मैं आपको यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन बता रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में से एक है, ठीक है। तो बहुत ध्यान से आपको ये चीज समझनी है, बहुत ध्यान से देखते जाइएगा, बहुत ध्यान से समझना बच्चों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है भाई, ठीक है। देखो मैं इस वाले कॉलम से स्टार्ट करूंगा बात। हमने अभी अभी पढ़ा कि two intersecting lines meet at a unique point, unique point पर मिल रही थी, मतलब दोनों के दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही थी। ये देखो यहां पर दोनों लाइन एक दूसरे को क्या कर रही है, कट कर रही है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है ना। तो इस केस में जो दोनों इक्वेशंस हैं आपकी a one x plus b one y plus c one equal to zero, और सेकंड क्या थी a two x plus b two y plus c two equal to zero. तो जब जब आपके पास ये कंडीशन आएगी two intersecting lines meet at a unique point, मतलब दोनों लाइन जब इंटरसेक्ट करेंगी तो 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 ये रिलेशन होगा a one upon a two is not equal to b one upon b two. समझ में आ गई बात? A one upon a two is not equal to b one upon b two, ये केस होगा। तो this system has unique solution. तो हमारे पास कितना सॉल्यूशन, सिर्फ एक। अभी अभी तो बताया था मैंने, देखो ना यार यहां पर भी तो यही बात बोली थी मैंने, ये देखो कट कर रहा है वन सॉल्यूशन या यूनिक सॉल्यूशन, बात तो एक ही है। और सिस्टम कैसा हो गया हमारा, कंसिस्टेंट हो गया सिस्टम। क्लियर हुई क्या मेरी बात, समझ में आई क्या मेरी बात? वही बोला जो वहां बोला था, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। बस ये जो कॉफिशिएंट्स वाले जो रिलेशन है ये यहां पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऐड हो गया है बस, और कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये आपको याद होनी चाहिए चीजें, ठीक है, कि अगर दोनों की दोनों जो इक्वेशंस ने एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर दिया है, लाइन ने इंटरसेक्ट कर दिया, ऑब्वियसली इक्वेशन का ग्राफ ही लाइन है, स्ट्रेट लाइन है ना, तो बात वही है, ठीक है। तो a one upon a two is not equal to b one upon b two. अब जब जब आपके दिमाग में ये कंडीशन याद आएगी कि a one upon a two not equal to b one upon b two, तो आप समझ जाओगे कि क्या हो रहा होगा, क्या कंडीशन बन रही होगी, दोनों की दोनों लाइन एक दूसरे को एक पॉइंट पर कट कर रही होंगी, मतलब इंटरसेक्ट कर रही होंगी, एक सॉल्यूशन बनेगा, और जब सॉल्यूशन है तो कंसिस्टेंट हो जाएगा हमारा सिस्टम, ठीक है। तो समझ में आ गई बात आपको, यूनिक सॉल्यूशन हो जाएगा इंटरसेक्ट करेंगे तो, और a one upon a two जो है बच्चों वो इक्वल हो जाएगा b one upon b two के। समझ में आ गई मेरी बात, ठीक है। तो इतना तो आपको समझ में आ गया। तो ये तो आपकी फर्स्ट कंडीशन हो गई। सेकंड कंडीशन देखो, मैंने सेकंड कंडीशन आपको पैरेलल के लिए बताई थी ना, यहां भी पैरेलल के लिए बात कर रहा हूं, टू पैरेलल लाइंस। जब पैरेलल लाइंस होंगी उस केस में क्या होगा देखते जाइए। देखो a one upon a two equal होगा b one upon b two के, but not equal to c one upon c two. ये सेकंड कंडीशन हो गई। पहले आपने पढ़ी कि a one upon a two is not equal to b one upon b two. यहां पर हमें क्या करना है बच्चों, a one upon a two is not is equal to b one upon b two but not equal to c one upon c two. ये आपको याद रखना है सब, है ना। तो ये केस किसके लिए, जब लाइंस कैसी हो, पैरेलल हो, पैरेलल, जब पैरेलल होंगी तो ये कंडीशन बन जाएगी, ठीक है। और सिस्टम के नो सॉल्यूशन, जब एक दूसरे को कट कर ही नहीं रही है तो कॉमन कुछ है ही नहीं उनके बीच में, और जब कॉमन कुछ है ही नहीं तो फिर बात ही मत करो सॉल्यूशंस के लिए, ठीक है। तो ये केस भी आपको समझ में आ गया होगा क्या ना, तो सिस्टम हैज नो सॉल्यूशन और सिस्टम कैसा हो जाएगा हमारा, इनकंसिस्टेंट। समझ में आ रही है बात?
इनकंसिस्टेंट हो जाएगा। ऐसे ही थर्ड वाले की भी बात करो, जब कोइंसाइड कर गई दोनों की दोनों, ठीक है, तो उस केस में क्या हो रहा है, देखो बच्चों बहुत ध्यान से समझना, a1 upon a2 equal b1 upon b2 equal to c1 upon c2, यानी कि आप देखो सारे रेशियोज की तरह ये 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 सब इक्वल आ रहे हैं, मतलब x के कॉफिशिएंट्स का रेशियो इक्वल होगा y के कॉफिशिएंट्स के रेशियो के इक्वल होगा कांस्टेंट वैल्यूज के कॉफिशिएंट के। देखो आप, ये दोनों के दोनों x के कॉफिशिएंट्स होते हैं, ये y के होते हैं और ये कांस्टेंट टर्म्स होती हैं। तीनों रेशियोज देखो कैसे आ रहे हैं, सेम टू सेम इक्वल आ रहे हैं, और ये इक्वल आ रहे हैं, इसका मतलब क्या हो रहा है, दोनों के दोनों एक दूसरे के ऊपर कोइंसाइड कर रही हैं। क्लियर हो गई बात? तो बस ये तीनों कंडीशन आपको अगर अच्छे से लर्न है तो आपकी इस चैप्टर पे बहुत बढ़िया पकड़ रहने वाली है, ठीक है। ये कंडीशन बहुत जल्दी आपको बता देंगी नेचर कैसा होने वाला है लाइंस का, है ना। आपको इक्वेशंस मिलेगी, आपसे पूछा जाएगा कि बताओ क्या सीन है क्या नहीं है, इनकंसिस्टेंट है कंसिस्टेंट है, कुछ भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या करना होता है। तो अब आपको लर्न रखनी है ये सारी चीजें। A one upon A two not equal to B one upon B two, तो मतलब कटिंग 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 है, कटिंग से याद रखो, कटिंग हेयर कटिंग की बात नहीं कर रहा हूं, लाइन एक दूसरे को कट करने वाली इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी, ठीक है। तो एक सॉल्यूशन, भाई कॉमन पॉइंट जितने होंगे सॉल्यूशन तो उतने होंगे, तुम तो इस तरह से याद रखो इस बात को, ठीक है। तो A one upon A two not equal to B one upon B two, तो मतलब दोनों एक दूसरे की कटिंग करेंगे, ऐसे अपनी स्टाइल में याद रखो। दूसरा, जब A one upon A two equal होगा B one upon B two के but not equal to C one upon C two, तो दोनों एक दूसरे के साथ पैरेलल पैरेलल हो जाएंगी, ठीक है। मतलब पैरेलल लाइन एक दूसरे को कहीं कट कर ही नहीं रही, तो कॉमन कुछ है ही नहीं, तो सॉल्यूशन भी है ही नहीं, ठीक है। और सिस्टम कैसा होता है, इनकंसिस्टेंट। जब सॉल्यूशन है ही नहीं तो इनकंसिस्टेंट हो गया, ठीक है। सॉल्यूशन है तो ही कंसिस्टेंट की बात कर रहे हैं हम। चलो थर्ड कंडीशन में तो बहुत ही इजी है। थर्ड कंडीशन में तो क्या हो रहा है यार, देखो लाइन भी कोइंसाइड कर रही है, एक दूसरे के ऊपर छा रही है, पूरी ओवरलैपिंग कर रही है, तो रेशियो तीनों के तीनों रेशियो इक्वल हो जाते हैं, A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two, सबके सब आपस में कैसे हो गए, इक्वल हो गए, ठीक है। तो ये केस हो जाएगा कोइंसाइड जब लाइन कर रही है तब का, ठीक है, और सिस्टम कंसिस्टेंट हो जाएगा। सिस्टम हैज इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। मैंने बताया था इनफाइनाइट सॉल्यूशंस क्यों हो रहे हैं, है ना, क्योंकि सारे के सारे पॉइंट्स कॉमन है, तो सारे के सारे पॉइंट सॉल्यूशन का काम करेंगे, ठीक है। ये था बिल्कुल बेसिक सा इस चैप्टर का, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है, है ना। लाइंस की ये प्रॉपर्टीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आ जाएंगे आपको तो फिर तो कोई बड़ी बात नहीं है इसमें चैप्टर में, ठीक है। उसके बाद तो मेन चीज जो है, एक बार तीन मेथड्स हैं वो एल्जेब्रिक जो सॉल्व करते हैं वो भी हम सीखेंगे फटाफट से, ठीक है। तो मैं इसको आगे बढ़ा रहा हूं, मेरे ख्याल से इसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। तीनों कंडीशन अच्छे से लर्न होनी चाहिए, फिर तो कोई बड़ी बात है ही नहीं, ठीक है। अब इसके ऊपर क्वेश्चंस देखते हैं कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। देखो क्वेश्चन आया बच्चों, क्वेश्चन पढ़ते हैं एक बार। Find the value of P for which the linear pair has infinite solutions. अब देखो यहां टर्म क्या आई बच्चों, इनफाइनाइट सॉल्यूशन।
इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। तो अब आपको अगर याद नहीं होगा कि इनफाइनाइट सॉल्यूशंस की कंडीशन क्या होती है तो फिर दिक्कत आएगी आपको सॉल्व करने में। समझ में आ रही है मेरी बात? अब फटाफट से आंसर बताना है ना हमारे को इस क्वेश्चन का, तो कैसे बताएंगे? देखो क्या पूछ रहा है, find the value of P for which the linear pair has infinite solutions. Infinite solutions का केस आपको पता होना चाहिए। इनफाइनाइट सॉल्यूशंस कब होते हैं बताओ? जब दोनों लाइन क्या कर रही हो, एक दूसरे को कॉन्साइड कर रही हो, ओवरलैप कर रही हो। अभी अभी देखो, इससे पहले ही तो बताया, ये देखो ना यहां पर इनफाइनाइट सॉल्यूशंस कब होते हैं, देख लो केस ये रहा। तो बस आपको ये रिलेशन पता होना चाहिए, अगर आपको रिलेशन पता है तो बात बहुत इजीली बन जाएगी। तो इनफाइनाइट सॉल्यूशंस के केस में क्या होता है प्यारे बच्चों, हमारा जो रेशियो था वो सबके सब इक्वल होते हैं। भाई ए वन जो है वो ए टू के इक्वल होता है, बी वन जो है वो बी टू के इक्वल होता है, और सी वन जो है वो सी टू के इक्वल होता है। यही होता है, ठीक है। हमारे को तो केवल और केवल यहां पर पी की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो हमारा काम चल जाए, इतनी सी चीजों को हमें यहां पर लेना है, ठीक है। समझ में आ रही है आपको बात? तो यहां से देखो 12x प्लस फोर्टीन वाई, मैं यहां मेंशन कर देता हूं, 12x प्लस फोर्टीन वाई इक्वल टू जीरो, ठीक है। 36 प्लस पी, तो 36 प्लस पी इक्वल टू यहां पर भी ये जीरो, ठीक है। यही बात है, और तो कुछ भी बात नहीं हो रही है। अब आप यहां से सीधा सीधा ये कंडीशन लगा सकते हो, ठीक है। तो कंडीशन लगाओ, तो देखो बच्चों, मैंने वही तो बोला यहां पर भी कि आपको क्या करना है, A one upon A two equal to B one upon B two, C one upon C two लगाने की यहां जरूरत है नहीं वैसे, ठीक है, फिर भी आप लिखना चाहो तो कोई गलत बात नहीं है। तो ए वन क्या है, देखो एक्स का कोएफिशिएंट को हम ए वन ए टू कहते हैं, तो देखो ये हो जाएगा बच्चों ट्वेल्व अपॉन थर्टी सिक्स, देखो ट्वेल्व अपॉन थर्टी सिक्स हो गया, ठीक है, ट्वेल्व अपॉन थर्टी सिक्स हो गया, ठीक है। अब B one upon B two की बात करेंगे तो फोर्टीन अपॉन पी, तो ये फोर्टीन अपॉन पी, ये लो फोर्टीन अपॉन पी हो गया। और अब अब तो कुछ भी नहीं है, अब तो बहुत इजी हो गया है क्वेश्चन, है ना। देखो ट्वेल्व से कैंसिल आउट करो थर्टी सिक्स को, कितनी बार, थ्री बार, ठीक है, हो गया। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, पी वहां वन से मल्टीप्लाई होगा और फोर्टीन यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सीधा सीधा इस पी की वैल्यू क्या निकल के आएगी आपके लिए, फोर्टीन इंटू थ्री, तो बस मल्टीप्लाई कर दो फोर्टी टू, और यही हो जाएगा आपका आंसर। तो देखो यहां पर पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर्टी टू, ठीक है। अब देखो बच्चों यहां पर जैसे ही आप ये वैल्यू फोर्टी टू पुट करोगे, फोर्टी टू, तो अब देखो रिलेशन वही वाला बनेगा कि नहीं बनेगा, देखना भले आप। अब देखो ट्वेल्व अपॉन थर्टी सिक्स जो है वो इक्वल हो जाएगा इधर से फोर्टीन अपॉन फोर्टी टू के, ठीक है। और यहां पर सी वन सी टू तो कुछ नहीं है, तो आप चाहे तो जीरो जीरो ले सकते हो, पर उसकी जरूरत है नहीं, मगर उसकी जरूरत है नहीं तो हम लेंगे भी नहीं, ठीक है। तो 12 upon thirty six equal to fourteen upon forty two, ये हो गया, आपको समझ में भी आ गई ये बात, ठीक है। यहां से आप रिलेशन बनाओगे तो देखो क्या रेशो आ रहा है, ये इसको कैंसिल करोगे आप तो वन अपॉन थ्री आ रहा है, देखो वन अपॉन थ्री आ रहा है, ठीक है, वन अपॉन थ्री आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही फोर्टीन अपॉन इसको करोगे तो यहां पे ये भी तो कितना वन अपॉन थ्री तो है, ये भी वन अपॉन थ्री और ये भी क्या है वन अपॉन थ्री, तो देखो one by three one by three ratio equal आ रहा है और यही हमने यहां पर बोला है। तो जब जब इनफाइनाइट सॉल्यूशंस की बात होगी प्यारे बच्चों तो आपको ये केस लगाना है, ठीक है। समझ में आ गई बात, क्वेश्चन सॉल्व किया हमने, ये भी आपको क्लियरली समझ में आ गई कि कैसे क्या हुआ। आ गया भाई, बढ़ जाए आगे, पक्की बात है ना, दिक्कत डाउट तो नहीं है, ठीक है। चलो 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 चलो, बढ़ो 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 बढ़ो। Next question, next question, next question क्या कह रहा है, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो। On comparing the ratio A1 by uh, A1 upon A2, B1 upon B2 and C1 upon C2, find out whether the following pairs of linear equations are consistent or inconsistent. भाई कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है आपको ये पता लगाना है। अब पता लगाने का तरीका तो आपको पता ही है, अभी अभी तो मैंने बताया था, ठीक है। एक क्वेश्चन तो हम यहीं पे करते हैं। देखो कंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट और रिलेशन इनके बेसिस पे ही पता लगाना है, तो निकाल लो पहले तो इसको ना उस फॉर्म में डालो जिस फॉर्म में हम हमेशा निकालते हैं इनको। तो देखना फर्स्ट इक्वेशन की बात कर रहा हूं पहले पेयर की, तो ये three x plus two y और ये प्लस फाइव जो है शिफ्ट करेंगे तो इधर से माइनस फाइव हो जाएगा बच्चों, और इक्वल टू में ये जीरो, ठीक है। सेकेंड इक्वेशन हमारे पास जो है उससे भी यहां पर मेंशन करूंगा मैं, तो two x minus three y और ये minus seven equal to zero, ठीक है। ये हमने हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म जो हमारी होती है उसमें मैंने इनको डाल दिया। अब a one upon a two, b one upon b two निकालो सबका, तो देखो इसका क्या आ रहा है थ्री अपॉन टू, ठीक है। यहां पर देखो ये टू है और ये माइनस थ्री है, तो ये टू अपॉन माइनस थ्री, ठीक है। और यहां पर क्या आ रहा है ये माइनस फाइव और माइनस सेवन, ठीक है। अब देखो जरा three by two, two by three के इक्वल होगा क्या? नहीं। यहां पर भी इक्वल नहीं। तो जब a one upon a two, b one upon b two के इक्वल नहीं है तो फिर हमारी बात क्या हुई थी, सिस्टम कैसा, कंसिस्टेंट कि इनकंसिस्टेंट? तो हमारा आंसर क्या चला जाएगा, कंसिस्टेंट। सिस्टम कैसा है, कंसिस्टेंट। क्यों? क्योंकि यहां पर कंडीशन कौन सी लग गई, ये वाली, a one upon a two not equal to b one upon b two.
देखो यार यही तो कंडीशन लग रही है, कुछ अलग थोड़ी लगाया मैंने। A one upon A two is not equal to B one upon B two. क्या मेरी बात समझ में आई क्या? अरे आई के नहीं, आ गई होगी यार। ठीक है, तो सिस्टम कैसा हो जाएगा हमारा, कंसिस्टेंट। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, इसके भी वहां पर हम लिखते हैं। अच्छा ये 8 प्लस का है ना, इसको इधर ले आएंगे तो ये कैसा हो जाएगा, माइनस का 8 हो जाएगा। इसे मैं वहां मेंशन कर रहा हूं, देखिए हो जाएगा हमारा question two x minus three y minus eight equal to zero, यही बनेगा। सेकंड इक्वेशन है four x six y nine, four x six y minus nine equal to zero. ठीक है, four x minus six y minus nine हो गया बच्चों। ठीक है, अब यहां पर भी वही बात, यहां पर भी वही काम करना है हमारे को, कुछ अलग नहीं करना है। देखो जमाओ झांकी जरा, झांकी है, झांकी झांकी समझ रहे हो आप, माइनस थ्री अपॉन सिक्स और ये minus eight upon minus nine. तो जरा देखना राजा बाबू, ठीक है ना बच्चों। तो बस यहां पर इक्वल टू का साइन लगा दूं, अब देख लो जरा, और यहां पर भी अभी तो इक्वल टू लगा के चल रहा हूं, देखना वैसे कि मुझे पता है three by six eight by nine equal कभी आने वाला है नहीं, तो यहां तो भले हम चाहे तो नॉट इक्वल कर सकते हैं। यहां पर देखो बच्चों टू बाई फोर है, आप इसे क्या लिख सकते हो, वन बाई टू। यहां भी ये माइनस साइन एक दूसरे के साथ फ्री फायर हो गए, तो ये क्या बचेगा, थ्री से ये तो वन और ये टू, तो देखो one by two one by two. इसका मतलब कंडीशन क्या आई राजा बाबू, A one upon A two equal to B one upon B two not equal to C one upon C two. ये कंडीशन किसमें पढ़ी है यार आपने, बताओ ये कंडीशन किसमें पढ़ी है रे मुन्ना, बता दे। तो ये कंडीशन आपने पढ़ी थी बच्चों, सोचो सोचो, पैरेलल पैरेलल याद आ रहा है क्या? तो ये कैसे है पैरेलल, और पैरेलल की बात आप करोगे तो कोई सॉल्यूशन नहीं, तो सिस्टम कैसा, इनकंसिस्टेंट। तो यहां पर हमारा सिस्टम सेकंड इक्वेशन जो है इसके लिए कैसा हो जाएगा, इनकंसिस्टेंट। देखो इसने बोला था या तो कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट, दोनों में से कोई एक। तो फर्स्ट जो इक्वेशन थी वो कैसी आई थी, कंसिस्टेंट। ठीक है, यहां चाहो तो मेंशन कर दो, ठीक है, कंसिस्टेंट हो जाएगा, और सेकंड वाली जो है वो इनकंसिस्टेंट, यहां पर मेंशन कर दो चाहो तो आप कि भाई ये कैसा है, इनकंसिस्टेंट। ठीक है, तो इसमें तो मेरे ख्याल से कोई डाउट अब आपको रहेगा नहीं, ये तो इजी इजी बातें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, क्लियर है पिक्चर, बढ़ सकता हूं मैं आगे, कोई डाउट कोई दिक्कत नहीं है ना? ठीक है, तो फिर बढ़ते हैं आगे ही, और क्या रब करते हैं इसको। तो ठीक है, ये हम आगे बढ़ गए। ठीक है, find the value, next question आ गया, find the value of k for which the following system of linear equation has infinite solution. Infinite solutions की बात हो रही है बच्चों, फिर से इनफाइनाइट सॉल्यूशंस की बात हो रही है, मतलब फिर से दिमाग में आनी चाहिए क्या कि यार पैरेलल वाला केस, यानी कि A one upon A two equal होगा B one upon B two के। तो यहां पर देखो डायरेक्ट आप ये काम कर सकते हो, है ना भाई। इक्वेशन आपको यही तो दी हुई है, x plus k plus one y और माइनस फाइव इक्वल टू जीरो, है ना। फाइव को ट्रांसफर करना पड़ेगा। ऐसे ही यहां पर भी देखो, k plus one x plus nine y and अब देखिएगा बच्चों ये माइनस के साथ इसको पूरे को इधर ले आता हूं मैं, minus eight k minus one equal to zero. ठीक है, अब बोला क्या गया है, find the value for system infinite solution. Infinite solutions की बात हो रही है तो फिर बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा अब आपको। देखिए a one upon a two equal होना चाहिए b one upon b two के। तो देखो यहां पर ए वन की वैल्यू तो क्या मान ली जाएगी, वन। तो देखो a one upon a two वाली कंडीशन लगा रहा हूं, a one upon a two equal to b one upon b two. ठीक है, लगा रहा हूं इक्वेशन, देखिएगा क्या बनेगा। ए वन की जगह पे तो वन का वन आ जाएगा। ठीक है, ए टू क्या है, के प्लस वन। अच्छा क्वेश्चन है ये। बी वन की जगह पर क्या है, k plus one upon b two है नाइन हमारा। ठीक है, अब देखो आप यहां से इसको सॉल्व करो, सॉल्व करोगे तो ये क्या बनेगा, बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है। आप यहां से k प्लस वन का स्क्वायर हो गया और ये नाइन हो गया। ठीक है, k प्लस वन का स्क्वायर और नाइन, इसको हम नेक्स्ट स्लाइड पे ले लेते हैं। तो देखो ये हो जाएगा k प्लस वन का तो स्क्वायर हो गया और इक्वल टू में आ गया आपके नाइन। ठीक है, यही आया ना, एक बार फिर चेक कर लेते हैं, k plus one, k plus one और ये नाइन। ठीक है, अब a प्लस बी का होल स्क्वायर है, ओपन कर दो फटाफट से। तो देखो क्या बनेगा ये, k square plus one plus two k equal to nine, है ना। A प्लस बी का होल स्क्वायर लगा दिया, ओपन हो गया। ठीक है, नाइन को शिफ्ट करो तो क्या बन जाएगी इक्वेशन आपके पास, k square plus two k और यहां पर आ जाएगा minus eight equal to zero. भाई प्लस का नाइन शिफ्ट होगा इधर, प्लस का नाइन इधर शिफ्ट होगा तो क्या बनाएगा, एट। भाई नाइन इधर है, माइनस का प्लस का वन उसमें से सब्ट्रैक्ट होगा, माइनस का एट बनेगा ना बाबा, इतना तो इजी है यार, ये तो क्या कर रहे हो। चलो चलो फैक्टर कर लो, फैक्टर तो आते हैं हमें, फैक्टर तो यार स्प्लिट मिडिल टर्म वाला मेथड भूल गए क्या, याद है ना। ठीक है, तो एट भी आ जाए टू भी आ जाए, तो देखो क्या कर सकते हो, और टू जो है प्लस का होना चाहिए। तो ये देखो जरा क्या बात जम जाएगी क्या इससे, मेरे ख्याल से तो जम रही है बात। देखो कैसे, फोर के माइनस टू के तो प्लस का टू के भी आ रहा है, और फोर माइनस टू करोगे तो माइनस का एट भी आ रहा है, मतलब फैक्टर चल जाएंगे, ठीक है। अब वही फंडा, कुछ भी नहीं है अब तो भाई के कॉमन लेंगे, यहाँ पर ये के बचेगा, ये प्लस का फोर आएगा, यहाँ पर आप माइनस का टू कॉमन लोगे, माइनस का टू कॉमन लोगे ना, तो देखो माइनस का टू कॉमन लोगे तो यहाँ पर तो सिर्फ के बचने वाला है, माइनस माइनस प्लस हो जाना है, एट को टू फोर टाइम डिवाइड करता है, फिर से दिमाग ने एट लिख दिया है, ये इसको किया रब, और ये हो गए वापस फोर, ठीक है, ये लो बन गई बात, और इक्वल टू में जीरो। तो यार अब एक स्टेप डायरेक्ट लिखूंगा भाई मैं, तो देखो k इज इक्वल टू कितना आएगा यहां से आपके पास, ये माइनस टू उधर जाएगा तो प्लस का टू बन जाएगा, और एक वैल्यू आएगी आपके पास k is equal to minus four, ठीक है। दो वैल्यूज आई, k is equal to two आ रहा है एक तो, और एक आ रहा है k is equal to minus four. अब एक और चीज आपको कंडीशन पता होनी चाहिए, कंडीशन क्या है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस की बात हो रही है तो इनफाइनाइट के केस में कंडीशन ये होती है बच्चों कि a one upon a two equal to b one upon b two, ये है जो not equal to c one upon c two. देख लो इनफाइनाइट के केस में यही कंडीशन होती है। बैक जाके दिखाऊं, देखो ये देखो इनफाइनाइट कहां गया, कहां गया, कहां गया, कहां गया, कहां गया, कहां गया, इनफाइनाइट ये रहा है ना, a one upon a two, b one upon b two, c one upon c two, ठीक है। हमने केस कौन सा लगा लिया, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस वाला। अब बच्चों आपको एक चीज याद होनी चाहिए कि तीनों के तीनों रेशियोज जो है वो इक्वल होने चाहिए, ठीक है। तो अब आप ये वैल्यू पुट कर करके देखोगे कि टू और माइनस फोर, टू को भी पुट करना पड़ेगा एक बार, एक बार माइनस फोर को पुट करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि किससे ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो वही हमारे लिए के का आंसर हो जाएगा। समझ में आ गई बात? तो पहले ना k is equal to two के लिए पुट करें और फिर बात करेंगे k is equal to minus four के लिए। तो देखो एक बार टू के लिए पुट करके देखो जरा, यहां पर पुट करते हैं, ये हमारी इक्वेशंस एज इट इज ही है। तो देखना क्या बनेगा, a one upon a two है ना, तो यानी कि वन अपॉन, अब देखो k प्लस वन यानी कि टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री इक्वल टू, यहां पर है k plus one, k plus one का मतलब कितना हो जाएगा, टू प्लस वन यानी कि थ्री अपॉन बी टू कितना है बच्चों, नाइन। इधर भी चलो c one upon c two को भी देखो, ये तो है माइनस फाइव, ऊपर तो माइनस फाइव। यहां पर देखो एट के माइनस वन, के की वैल्यू कितनी है टू, तो एट टू जा sixteen, sixteen minus one fifteen, minus sign के साथ आगे माइनस लगा हुआ है। तो देखो बच्चों ये तो वन बाई थ्री आ रहा है, जब आप इसे करोगे तो देखो ये तो वन बाई थ्री है ये भी वन बाई थ्री है, और यहां पर जब करोगे तो ये भी क्या ही आएगा, वन बाई थ्री ही आएगा, ठीक है, ये भी क्या आएगा, वन बाई थ्री ही आएगा। तो देखो इसको दोबारा से एक बार मैं लिख देता हूं, ये हमारे पास वन बाई थ्री आया तो ये वन बाई थ्री, ये भी कितना आ जाएगा वन बाई थ्री। देखो तीनों के तीनों वन बाई थ्री, मतलब हमारी कंडीशन जो थी वो मैच कर गई, यानी कि बच्चों के की वैल्यू कंफर्म हो जाती है हमारे पास यहां से कि के की वैल्यू टू ही आएगी। अब जब आप माइनस फोर पुट करने जाओगे ना बच्चों, जो एक और वैल्यू आई थी ना हमारे पास माइनस फोर, तो आप ये वैल्यू जब पुट करोगे तो देखो यहां से कैसे मैच होगा, ऊपर तो फाइव आएगा, नीचे एट फोर का कितना हो जाएगा थर्टी टू, थर्टी टू और माइनस वन भी कर लो, thirty two minus one thirty one, तो फाइव बाई थर्टी वन होगा, वो तो कैंसिल होता नहीं किसी से, तो इधर के रेशियो के साथ किसी के भी साथ वो बैलेंस नहीं होगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा k is equal to two. तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो मेन चीज जो है वो बस ये कंडीशंस पर ही डिपेंड कर रहे हैं हम लोग, ये कंडीशंस आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और है, find the value of k for which the system of equation this this has infinitely many solutions. अब फिर वही केस हो गया, k की वैल्यू फाइंड करनी है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस का काम है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस का मतलब ओवरलैप कोइंसाइड करेंगी, तो कंडीशन अभी अभी देख ली हमने, a one upon a two equal to b one upon b two equal to c one upon c two, ठीक है। समझ में आ रही है बात आप लोगों को? तो बस क्या है, अब तो कुछ भी नहीं है इसमें, तो इनफाइनाइट जमा दो, एज इट इज जमा दो इसको। देखो ये फोर और वहां पर क्या होगा के, ठीक है ना, यहां पर ये फाइव है तो वहां पर क्या है टेन, बस पीछे वाले की जरूरत है भी नहीं हमारे को। फोर भाई एक्स एक्स तो फोर बाई के और फाइव बाई टेन, ठीक है। तो बस यहां से ये देखो ये टू टाइम कैंसिल हो जाएगा, ये टू इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो के की सीधा सीधा वैल्यू निकल के आ जाएगी एट, फोर टू जा एट, तो ये एट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। अब इस तरह के क्वेश्चंस तो आप मुझे लगता है बहुत इजीली कर पाओगे बच्चों, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसे क्वेश्चंस बहुत ईजी हैं, कोई टेंशन वाली बात इसमें नहीं है, ठीक है ना। चलिए अब हम बात करेंगे एल्जेब्रिक मेथड्स की, कि हम जो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है इसे कैसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसके हमारे पास तीन मेथड है, सब्स्टिट्यूशन मेथड है, इक्वेटिंग ऑफ कोएफिशिएंट्स का मतलब है कि आपको उसको एलिमिनेशन मेथड भी इसे कह सकते हो, और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तीन मेथड है, तीनों मेथड को समझेंगे और उनके ऊपर क्वेश्चंस भी करेंगे। तो पहले मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं सब्स्टिट्यूशन मेथड का, कि सब्स्टिट्यूट कैसे करके हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो एक डायरेक्ट क्वेश्चन मैंने दिया हुआ है, पहले उसको ही देखते हैं, ठीक है बच्चों। तीनों मेथड बहुत इजी हैं, कोई रिस्क कोई बड़ी बात नहीं है, आप बचपन से करते आए हो इन मेथड्स को, ठीक है, आप बचपन से ही करते हो ये मेथड में, कोई बड़ी बात नहीं है। आप वर्ड प्रॉब्लम्स बचपन से सॉल्व करते आ रहे हो, यही सारी चीजें आती है वहां पर भी, कभी आप सब्स्टिट्यूट करते थे, कभी आप एलिमिनेट करते थे, ठीक है। तो ये सब आते हैं आपको, कोई नई बात नहीं है आप लोगों के लिए, तो टेंशन की तो जरूरत ही नहीं है। ये फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया, Solve the following pair of linear equation by the substitution method. बच्चों ये आया हुआ एक क्वेश्चन है, इक्वेशन है root two x plus root three y is equal to zero and root three x minus root eight y equal to zero. ठीक है, इसे सॉल्व किया गया कौन से मेथड से, सब्स्टिट्यूशन से। तो देखो we have this and this, दोनों इक्वेशंस हमने यहाँ मेंशन कर ली, फर्स्ट सेकंड। अच्छा अब क्या करना है, नाम ही क्या है इसका, सब्स्टिट्यूशन। तो सब्स्टिट्यूट करने वाले हैं। आपको पता है इस मेथड में क्या करते हैं कि या तो हम x की वैल्यू y की टर्म्स में पहले, पहले फाइंड कर लेते हैं या y की वैल्यू को x की टर्म्स में फाइंड कर लेते हैं। जैसे मैं इस एग्जांपल की बात करूं प्यारे बच्चों, तो यहां पर हमने ये इक्वेशन से देखो y की वैल्यू निकाल ली x की टर्म्स में। भाई y जो है रूट टू एक्स को शिफ्ट किया, माइनस का हो गया, और y के साथ रूट थ्री मल्टीप्लाई में, तो वो नीचे आ गया, कोई दिक्कत नहीं है ना, बढ़िया बात है। तो y की वैल्यू आ गई साहब हमारे पास। अब सब्स्टिट्यूटिंग y this this, y की वैल्यू है इन इक्वेशन टू, तो we get क्या, अब हम क्या करते थे इसमें, जो ये वैल्यू हमने जो निकाल ली है, ठीक है, इसको हम कहां पुट करेंगे, ये ये जो y नजर आ रहा है ना आपको सेकंड इक्वेशन का, इसमें तो देखो root three x as it is है, रूट एट भी एज इट इज है, केवल ये जो y है इसकी जगह पर ये पुट कर दिया हमने minus root two x upon root three is equal to zero. ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आगे बढ़ोगे तो देखना एलसीएम लोगे ना तो root three into root three जब होगा तो थ्री बन जाएगा, तो ये तो थ्री एक्स बन गया। ठीक है, ये माइनस साइन उस माइनस साइन से मल्टीप्लाई होकर के माइनस माइनस प्लस बनेगा। अच्छा ये रूट एट और रूट टू, यार आप खुद सोचना कि रूट एट जब मल्टीप्लाई होगा अंडर रूट टू से, ठीक है, तो ये रूट सिक्सटीन हो रहा है ना यार, देखा जाए तो, और वो कितना होता है, फोर होता है, तो बस सीधा सीधा यहाँ फोर आ गया। रूट एट रूट टू से मल्टीप्लाई हुआ तो ये फोर बन गया, और अपॉन में रूट थ्री अभी भी है, तो इक्वल टू में जीरो। अब ये जो रूट थ्री है ये चला गया इधर, रूट थ्री जीरो चला गया इधर, ये यहां पर भी एक्स ही है बच्चों, ठीक है, तो ये रूट थ्री एक्स और ये फोर एक्स दोनों के दोनों, और ये रूट थ्री किधर चला जाएगा, उधर, समझ गया क्या, उधर से मतलब जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, खत्म। तो three x plus four x is equal to seven x, और सेवन एक्स में x is equal to zero, तो ये एक्स की वैल्यू तो आपके पास डायरेक्टली आ गई। ठीक है, अब क्या करना है, substituting x is equal to zero in equation third we get y. तो देखो यहां पर आपने y की y की वैल्यू निकाली थी x की टर्म्स में, तो यहां पर आप x को जैसे ही जीरो पुट करोगे ये सारा का सारा भी जीरो हो जाएगा। तो फाइनली x और y दोनों के दोनों क्या बन गए, जीरो। समझ में आई बात, जीरो है जो हीरो है। इसमें तो मेरे को नहीं लगता बच्चों आप लोगों को कोई डाउट आएगा, बहुत इजी इजी से हैं सारी चीजें, बहुत आसानी से सॉल्व होते हैं इसके क्वेश्चंस। बस क्या करना होता है, अच्छा जरूरी नहीं था कि मैंने यहाँ y की वैल्यू निकाली और इस इक्वेशन से ही निकाली, आप चाहते ना तो यहां से x को Y की टर्म्स में भी निकाल सकते थे, ठीक है। और जरूरी नहीं है कि इस इक्वेशन से ही निकालना था, इस इक्वेशन से भी निकाल सकते थे। बस इतना सा करना है कि एक इक्वेशन को एक इक्वेशन से तो पहले वैल्यू निकाल लो और उसको दूसरे में पुट कर दो, बस ये जरूर याद रखना होता है और कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे आपने यहां से निकाला, मान लेते मैं इस इक्वेशन को पहले ले लेता और यहां से मैं y की टर्म्स में x नहीं फाइंड करता, मैं x को फाइंड करता y की टर्म्स में, हाँ ठीक है। तो x की टर्म्स में y को फाइंड करके भी अगर इस इक्वेशन में पुट कर देता ना x की वैल्यू को y की टर्म्स में, तब भी मेरा आंसर वही आता जो अभी आ रहा है, ठीक है। मतलब कान इधर से पकड़ो कि इधर से पकड़ो, बात वही है, कुल मिला के घूम घाम के हो गया ना, धरती गोल है, बस वो वाला कॉन्सेप्ट है। बस आपका मेथड एकदम सही होना चाहिए, बाकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आया हुआ क्वेश्चन है, इसके क्वेश्चंस आप देख सकते हो, रूट में भी है, थोड़ा ठीक ठाक क्वेश्चन है, ठीक है। आए हुए क्वेश्चंस भी करवा रहा हूं, तो मेरे ख्याल से ये आपको समझ में आ गया होगा। इजी है, कोई बड़ी बात नहीं है। ये होता है सब्स्टिट्यूशन मेथड। अब एक क्वेश्चन हम खुद भी करके देखते हैं इसके ऊपर, ये तो आपको समझ में आ गया। एक क्वेश्चन हम खुद से करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है solve for x and y, four x plus three y equal to twenty four comma three y minus two x is equal to six. इसको हमें सब्स्टिट्यूशन मेथड से ही सॉल्व करना है, तो स्टार्ट करते हैं। इक्वेशंस क्या है हमारे पास भाई? हमारी इक्वेशन है four x plus three y equal to twenty four, ठीक है। दूसरी इक्वेशन क्या है हमारे पास? Three y minus two x equal to six. अब सब्स्टिट्यूशन मेथड है ये, तो किसी एक की वैल्यू आपको किसी दूसरे की टर्म्स में तो फाइंड करनी ही है, तो आप किसी की भी वैल्यू को किसी के भी उसमें फाइंड कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। चलो ये आपकी इक्वेशन वन मान लो, ठीक है, इसे इक्वेशन टू मान लिया, मान लिया क्या है ही सही, ठीक है। यहां से ही मैं वैल्यू निकाल रहा हूं, चलो y की वैल्यू निकाल रहा हूं मैं सेकंड इक्वेशन से, ठीक है बच्चों। तो देखना बहुत इजी है, फिर बोल रहा हूं कोई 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 दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो देखो यहां से लेट सपोज मैंने थ्री वाई इक्वल टू क्या लिखा, ये टू एक्स उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, है ना, तो ये टू एक्स प्लस सिक्स, ठीक है, और अपॉन में अभी तो कुछ नहीं आएगा, पर ये थ्री बाद में आएगा, ठीक है, तो बाद में अगली स्टेप में लगाते हैं इसे, ठीक है। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा यार, बहुत इजी इजी बात है सारी, है ना, कोई बड़ी बात नहीं है बच्चों, ठीक है। टू एक्स माइनस का है, शिफ्ट किया प्लस का हो गया, तो टू एक्स प्लस सिक्स हो गया। नेक्स्ट स्टेप में क्या करूंगा, इस थ्री को मैं भेज देता हूं नीचे, तो देखो क्या बन जाएगा, two x plus six upon three हुआ, y is equal to two x plus six upon three. ये आपके पास y की टर्म्स में वैल्यू आ गई, ठीक है। आप चाहो तो इसको इक्वेशन थर्ड कह दो, उससे कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। क्लियर हो गई बात। तो y की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, two x plus six upon three. इतना समझ में आ रहा है बच्चों। अब आपको ये जो वैल्यू आई इसे सब्स्टिट्यूट करना है कहां पर, ये यहां पर, ठीक है, आपके पास क्योंकि आपने देखो इस इक्वेशन से तो ये निकाला पहले, इस इक्वेशन से तो आपके पास ये वैल्यू आई है, तो अब आपको यहां से जाना है इस इक्वेशन पे, तो ये जो y की वैल्यू आपने निकाली इसको आपको पुट करना रहेगा यहां, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में हम इसे मेंशन करेंगे। मैं इक्वेशन लिख देता हूं पहले, ये 4x है प्लस थ्री इंटू, है ना बच्चों, थ्री इंटू, अब चलो मैं यहाँ पूरा ब्रैकेट में लिख देता हूं ताकि हमें कोई कंफ्यूजन ना रहे। Y की value two x plus six upon three, two x plus six upon three, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और इक्वल टू में क्या है यहां पर 24, तो बस मैं भी वहां पर 24 मेंशन करूंगा, ये लो ये 24, ठीक है। कर दिया काम, सब्स्टिट्यूट कर दिया हमने वैल्यू को। अब इसे सिंप्लीफाई करना है, सीधी सी बात है, कोई बड़ी बात इसमें है नहीं। देखो ये मल्टीप्लाई में थ्री है और ये अपॉन में थ्री, तो थ्री से थ्री तो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। यहां पर ये क्या बच गया, अब देखो four x plus two x plus six equal to twenty four, तो फोर और टू सिक्स एक्स ये हो गया इज इक्वल टू, देखो फोर टू सिक्स, ये सिक्स उधर जाएगा सब्ट्रैक्ट होगा, ट्वेंटी फोर में से सिक्स माइनस करोगे कितना बचेगा एटीन। एक्स की वैल्यू निकालो फटाफट से, तो बच्चों एटीन अपॉन सिक्स यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास थ्री, x की वैल्यू क्या आ गई थ्री। अच्छा अब आपको y की वैल्यू निकालनी है ना, तो आपको पता है y इज इक्वल टू क्या था हमारे पास, y की वैल्यू निकालेंगे इससे ही two x plus six upon three से, तो पुट करो देखो फटाफट से y यानी कि टू एक्स, तो टू इंटू थ्री करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, six plus six upon three, तो ट्वेल्व बाई थ्री आएगा बच्चों, ट्वेल्व बाई थ्री, और ये कितना होता है फोर, तो यानी कि फाइनली आपके पास क्या आ गया, x इज इक्वल टू तो आया प्यारे बच्चों थ्री और y इज इक्वल टू आया फोर, ठीक है। तो x की वैल्यू थ्री आ रही है, y की वैल्यू आ रही है फोर, क्लियर है बात? तो इसमें तो मेरे ख्याल से आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। क्या मेरी बात क्लियर हुई? क्या मेरी बात समझ में आ गई आपको? तो ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि x और y की वैल्यू क्या हो जाएंगी, ठीक है। तो यहां से हमने x की वैल्यू थ्री निकाल दी, y की वैल्यू फोर निकाल दी, क्लियर हो गई बात, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं आगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा मेथड आ रहा है हमारे पास, एलिमिनेशन मेथड जिसे हम कहते हैं, ठीक है। ये भी बहुत आसान है, इसमें भी कोई मतलब बड़ी बात नहीं है। दो इक्वेशंस आपको गिवन होती हैं, आपको क्या करना है, दोनों में से कोई भी एक वेरिएबल या तो x या y, किसी के भी एक के कॉफिशिएंट को आपको कॉमन बनाना होता है, सेम बनाना होता है, ठीक है। और फिर दोनों को ऐड या सब्ट्रैक्ट जो भी करके एलिमिनेट करना होता है, ठीक है। क्वेश्चन एग्जाम्पल देखेंगे, उससे आपको अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएगी सारी चीज, ठीक है।
Solve the following pair of linear equation by elimination method. Equation है आपके पास three x plus four y equal to ten and two x minus two y is equal to two. ठीक है, ये दोनों इक्वेशंस है। अब एलिमिनेशन मेथड है, याद रखने वाली बात है। ठीक है, वी हैव फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास three x plus four y is equal to ten है और दूसरी इक्वेशन है आपके पास ये। ठीक है, अब आपको खुद से ये सोचना है कि यार मैं किसे किसे कॉमन बनाऊं, मतलब किसी या तो दोनों में x के कोफिशिएंट को कॉमन बनाओ या फिर y के कोफिशिएंट को कॉमन बनाओ, किसी एक के को तो बनाना ही पड़ता है। तो देखो क्या करेंगे अब हम, हमने इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दिया है। देखो किससे, टू से मल्टीप्लाई किया हुआ है। ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है मल्टीप्लाइंग सेकंड बाय टू, तो वी गेट, हमने जैसे ही इसे टू से मल्टीप्लाई किया, टू टू जा फोर, ये माइनस, ये टू टू जा फोर और इक्वल टू, और ये टू टू जा फोर। तो अब हमारे पास एक इक्वेशन तो ये बन गई four x minus four y is equal to four. ठीक है, और ये देखो ये इक्वेशन और ये इक्वेशन, अब ये दो इक्वेशंस देखते जाइएगा आप, इन दोनों को हमने ऑपरेट करना है बच्चों। ठीक है, तो देखो adding one and two we get, हमें ऐड करने पर क्या मिलने वाला है, तो देखना ये थ्री एक्स प्लस का फोर एक्स भी प्लस का, तो क्या आ रहा है सेवन एक्स आ रहा है। ठीक है, यहां पर आगे थोड़ा सा बढ़ेंगे तो और देखिएगा कि यहां से फोर वाई और ये फोर वाई दोनों के दोनों, मैं आपको चलो यहां पर बता देता हूं थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आ जाएगी बात आपके कि भाई three x plus four y to ten है और दूसरा हमारा इक्वेशन क्या आ गया बच्चों, four x minus four y equal to four है। ठीक है, तो देखो क्या किया, कुछ भी बड़ी बात नहीं है यहाँ पर, ये दोनों को ऐड करोगे आप तो सेवन एक्स आएगा, ये दोनों तो एक दूसरे से कैंसिल हो रहे हैं, ये टेन और कितना हो जाएगा फोर्टीन हो जाएगा। ठीक है, तो x की वैल्यू जब आप यहां से निकालने जाओगे तो कितना आ जाएगा टू, आ रहा है टू। देखो seven x is equal to fourteen और x की वैल्यू कितनी आ गई टू आ गई। यही तो हम चाह रहे थे यार। बस अब एक बार जब x की वैल्यू टू आ गई तो putting x is equal to two in equation two, आप इक्वेशन टू में करो वन में करो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो यहां पर आपने जैसे ही टू टू जा four minus two y as it is और एक और टू जब आप लोगे तो देखो कितना इजी क्वेश्चन हो गया। मतलब ये अब आपने डायरेक्ट पुट कर दी वैल्यू, देखो यहां पर टू इंटू टू, ये माइनस का टू वाई और ये इक्वल टू में टू, सॉल्व किया आपने इसको, टू वाई को शिफ्ट कर दिया, ये टू इधर आ गया तो टू टू जा फोर माइनस टू, तो आंसर आएगा टू से कैंसिल होकर के वन। क्लियर हुई बात? बहुत इजीली सारा काम हो रहा है, बहुत आसानी से सारी चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन तो ऐसे हैं कि आपने बचपन में भी करे हुए हैं, बचपन से मेरा मतलब है सिक्स सेवन एट्थ में भी आ जाते हैं, है ना, वहां भी बता देते हैं इनको, कोई बड़ी बात नहीं है, टेंशन नहीं लेना। चलो आगे बढ़ो, जरा एक एग्जाम्पल है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं, है ना, ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है बच्चों, मैं पहले ही बता दूं आपको। Solve the following system of equations. ठीक है, इक्वेशंस आपको गिवन है। अब देखो इस मेथड को ना एक वो क्या कहते हैं ना रिड्यूसिबल मेथड, रिड्यूस कर करके सॉल्व करना पड़ेगा हमारे को, है ना। क्या करना है आपको कि इसमें देखो one upon x one upon y, one upon x one upon y में आपको वैल्यूज दे रखी है। आप क्या करो बच्चों, वन अपॉन एक्स को और वन अपॉन वाई को भी कुछ ना कुछ अज्यूम कर लो। जैसे जैसे मैंने क्या बोला, let One upon x is equal to u comma one upon y equals to v. ये लो, मैंने u और v ले लिया, इनको क्या ले लिया, u और v। वन अपॉन एक्स को तो मैं u ले रहा हूं और वन अपॉन y को मैं क्या ले रहा हूं, v ले रहा हूं, ठीक है। तो अब मेरे पास जो मेरी इक्वेशंस है वो क्या बन जाएंगी, पहले तो जरा एक बार ये देखा जाए, बहुत ध्यान से देखना। देखो वन अपॉन एक्स को लिया मैंने u, तो टू तो अभी जहां का जहीं रहने वाला है, तो यानी कि ये क्या बन जाएगा, पहले u upon two, u upon two, फिर माइनस साइन, और वन अपॉन वाई को क्या कह दूंगा, v, और इक्वल टू में ये वन आ गया, इक्वल टू में क्या आ गया मेरे पास, वन आ गया। इसे थोड़ा सा सॉल्व कर लो, एलसीएम ले लो, तो देखो ये क्या बन जाएगा, ये आपको ऐसा नजर आने लग जाएगा, u minus two v equal to two, ठीक है। इसे आप इक्वेशन वन कह सकते हो, ये इक्वेशन वन हो गई, ठीक बात है। सेकंड सेकंड काम क्या करना है आपको, वन अपॉन वाई की जगह पर भी we put करना है, तो वन अपॉन एक्स की जगह पर, मतलब एक इक्वेशन तो हो गया ना, अब ये इक्वेशन देखो वन अपॉन एक्स, तो फिर ये u plus sign one upon y v, और उसके साथ अपॉन में नीचे आएगा टू, और साथ ही साथ इधर क्या चल रहा है अभी, ये एट चल रहा है, ठीक है। इसे भी थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो क्या बन जाएगा, देखना ये बनेगा two u plus v equal to eight two ज़ा सिक्सटीन, और ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अब बच्चों बहुत ध्यान से दोनों इक्वेशंस को एक बार देखो <coughs> देखिएगा, किसी भी एक को आपको कॉमन बनाना है। देखो यहां पर टू यू है तो यहां पर सिंगल यू है, यहां पर v है तो यहां पर टू वी है, तो क्यों ना आप इस इक्वेशन वन को टू से मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो मैं इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या बन जाएगा, टू से मल्टीप्लाई करूंगा ना तो two u minus four v, तो देखना ये बन जाएगा two u minus four v equal to, यहां पर मेरे पास ऑलरेडी क्या है टू है ना, तो टू टू जा फोर हो जाएगा, यहां पर ये हो गया टू टू जा फोर, तो ये बन गई अब नई इक्वेशन है ना, मैंने इसको दो से मल्टीप्लाई कर दिया है, आपको याद रहे तो मैं इसलिए यहां पर इधर इसको बता देता हूं कि भाई मैंने इसको टू से मल्टीप्लाई किया है, ठीक है, ये आपको याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, पूरी इक्वेशन, अब सेम इक्वेशन को वहां पर कॉपी कर दो एक बार, तो ये बन जाएगा two u minus v equal to sixteen, यही है ना, एक बार क्रॉस चेक कर लें बस, टू you plus we है भाई इक्वल टू सिक्सटीन, तो यहां पर भी प्लस वी कर दो, ये लो, ठीक है। अब क्या करो, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लो, तो ये माइनस साइन चेंज करना है, माइनस ये प्लस है तो माइनस। बच्चों अब एलिमिनेशन मेथड है तो ऑब्वियसली हम एलिमिनेट करने के लिए सारा खेल खेल रहे हैं, है ना। तो देखो ये प्लस का टू यू, ये माइनस टू यू एक दूसरे के साथ कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। यहां पर देखिएगा ये माइनस का और ये भी माइनस का, ठीक है, ये आपको समझ में आ रहा है, ये प्लस का है, एक बार साइन चेंज तो नहीं कर दिया हमने, इनके साइन तो सही लिखे ना सब जगह, One upon x u, one upon y v, ठीक है। इतना आपको समझ में आ रहा है ना, हम ये काम कर क्यों रहे हैं बच्चों, एलिमिनेट करने के लिए। समझ में आ रही बात आपको, एलिमिनेट करने के लिए सारा खेल हो रहा है, ठीक है। तो इसमें तो मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो थोड़ा सा और देखो, यहां पर अभी तक हमने क्या किया है बेसिकली वो एक बार दोबारा से आपको सब बता रहा हूं। देखो क्या किया था हमने कि भाई वन अपॉन एक्स को हमने यू माना है, वन अपॉन वाई को हमने वी माना है, क्लियर है बात। तो देखो वन अपॉन एक्स को तो यू ले लिया था, तो ये टू का टू नीचे आ गया एज इट इज, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर minus sign as it is, फिर वन अपॉन वाई को साफ साफ हमने वी बोला। अच्छा बच्चों ये यहां पर माइनस वन आ रहा था, मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया भाई, है ना, ये माइनस वन है तो ये माइनस का टू रहेगा, ठीक है, ये माइनस का टू रहेगा, क्लियर है बात। तो ये यहां पर माइनस का फोर बनेगा, ये माइनस का फोर बनेगा, ठीक है, ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। आ तो मैं क्या बता रहा था आप लोगों को, ठीक है, माइनस का टू बन गया और हमने देखा अगली इक्वेशन को भी जब पुट किया तो उससे ये two u plus v equal to sixteen बना। यहां से मैं ये पता लग गया कि यार हमें आखिर एलिमिनेट करना किसे है, या तो v को या u को। तो हमने इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, टू से जैसे मल्टीप्लाई किया तो देख लो ये सिचुएशन बन गई। फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट करने के लिए साइन चेंज, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, ये दोनों तो एक दूसरे से कैंसिल हो, ये भी माइनस, ये भी माइनस, तो ये बन जाएगा बच्चों माइनस का फाइव वी, ये माइनस सिक्सटीन माइनस फोर क्या बन जाएगा, माइनस का ट्वेंटी, ये बन जाएगा माइनस का ट्वेंटी। ये लो भैया, ये बन गया माइनस का ट्वेंटी, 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 ट्वेंटी। हाँ तो बस अब तो v की वैल्यू निकाल लो यार, क्या हो गया है, ये ट्वेंटी, ये फाइव, माइनस से माइनस तो कैंसिल ही है, तो ये आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास, आप चाहो तो लिख लो भले, कोई दिक्कत नहीं है, फोर। तो v इज इक्वल टू कितना निकल के आया बच्चों, फोर। पर हमारा केवल v से ही काम नहीं है, अभी हमें u भी निकालना है। तो u निकालने के लिए भी किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो वैल्यू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे इसमें ही पुट कर दें तो देखो two u is equal to sixteen, ये v उधर जाएगा माइनस का फोर, ठीक है, तो टू you equal to ये कितना आएगा ट्वेल्व, ठीक है, तो u इज इक्वल टू आ जाएगा बच्चों सिक्स। लेकिन एक बात बता दूं, हमारे को u और v नहीं निकालना था, हमें तो कुछ और ही निकालना था। क्या निकालना था, x और y। तो जो u था मेरा <coughs> वो था one upon x is equal to u, ये था ना, अरे हाँ या ना यार, समझ में आ रही बात। तो अब अगर u की वैल्यू आप बोलो यहां से, u की वैल्यू कितनी है हमारे पास, कहां गया, u की वैल्यू सिक्स है। ऐसे ही वन अपॉन वाई हमारा था v, और v की वैल्यू हमारे आई है फोर, ठीक है, तो यहां से उल्टा हो जाएगा, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन अपॉन सिक्स और y की वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन फोर। तो इस तरह से भी कभी-कभी क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ता है, ठीक है। तो आपको ये तरीका भी याद होना जरूरी है, आना चाहिए, ठीक है। समझ में आ रही है बात आपको सारी बच्चों, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
तो मेरे ख्याल से आगे बढ़ा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट मेथड है इसका cross multiplication method. Cross multiplication method में कुछ नहीं, एक प्रोसेस है जो आपको याद रखना होता है हमेशा। मैं एक बार प्रोसेस डिस्कस करता हूं, फिर एक क्वेश्चन करेंगे इसके ऊपर। देखिए मेथड ऑफ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन बच्चों, हमारी इक्वेशंस क्या है, a one x plus b one y plus c one, a two x plus b two y plus c two. ये हम जनरली हमारी दो इक्वेशन यही रहती हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब क्या करना है हमारे को प्रोसेस में वो जान लो। दोनों वेरिएबल x, y और ये कांस्टेंट टर्म को इनके यहाँ हम वन ले लेते हैं, इक्वल इक्वल दोनों का खेल है, ठीक है। ये जो नीचे आप अरेंजमेंट देख रहे हो इसको कैसे करते हैं जरा ये भी देखो। क्या करना होता है, आप ना पहले जब x की बात कर रहे हो ना तो केवल ये x वाली जो टर्म है इनको हाइड करना होता है हमारे को, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ इस टर्म को हाइड करोगे a one x b one y वाली को, तो देखो क्या नजर आ रहा है, b one b two b one b two c one c two c one c two, ऐसे, ठीक है। जब आप y को ले रहे हो तो आप इस y वाली को हाइड कर लो, तो क्या दिख रहा है आपको वहां पर a c एक मतलब साइकिल में चलते हुए, तो ये ये वाला हाइड होगा तो c one c to और ए वन ए टू, तो ये ए वन ए टू आ गया। जब वन की बात कर रहे हैं तो ए वन ए टू यहीं से साइकिल को आगे बढ़ा रहे हैं और ये बी वन बी टू, भाई ये हाइड हो गया, ठीक है। इस तरह से बना लो। उसके बाद करना क्या है वो भी देखो फटाफट से, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और कुछ नहीं करना, बहुत आसान है। एक्स है, पहले देखो ये बी वन सी टू, फिर माइनस साइन लगा करके बी टू सी वन, ये बी टू सी वन, ये प्रोसेस याद रखना है। Equal to sign c one a two, फिर माइनस साइन के साथ c two a one, equal to में one upon a one b two और minus a two b one, ठीक है। From the above expression we get the values of x and y. तो इस तरीके से हम x और y की वैल्यू को बहुत आराम से बहुत इजीली फाइंड कर पाएंगे। क्लियर है बात, समझ में आ गई? एक क्वेश्चन देख लो इस पे, वो करते हैं फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। The following pair of linear equation by the substitution and cross multiplication. तो हम सब्स्टिट्यूशन से नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई से ही करेंगे इसको, ठीक है। अभी तो तो देखो इक्वेशंस को आप अरेंज कर लो। मैंने आपको फिर बताया यहाँ पर इस पहले इस तरह से इक्वेशन को अरेंज करना है हमारे को। तो इक्वेशंस को अरेंज करेंगे तो देखो क्या बनेगा, eight x plus five y और minus nine equal to zero. ऐसे ही यहां पर देखो three x plus two y minus four equal to zero, ठीक है, बन गई इक्वेशन। अब इनको जैसे हमने वहां पर देखा था उसी अकॉर्डिंग अरेंज करना है हमारे को, ठीक है। तो देखो मैं चलो यहां नहीं करके वहीं पर अरेंज करूंगा इनको। पहले x की बात करूंगा, तो x के नीचे आपको पता है क्या आ जाएगा, x को हाइड कर लूंगा तो फाइव टू, देखो देखो x को हाइड किया था तो b one b two c one c two आता है, है ना, तो फाइव टू आएगा, ये आ गया बच्चों यहां पर फाइव, यहां पर आ गया टू, और यहां पर आगे बढ़ गए क्या, माइनस नाइन माइनस फोर, तो ये आ गया माइनस नाइन और माइनस फोर इक्वल टू। अब y की बात करेंगे पीछे वाला तो एज इट इज रिपीट होता है बच्चों, पता है आपको ये चीज, माइनस नाइन माइनस फोर, देखो आप ये तो एज इट इज रिपीट ही होता है। देखो भले यहां पर भी सी वन सी टू, तो सी वन सी टू से शुरू करना है। अब आएगा यहां पर हमारे पास ए वन ए टू, तो ए वन ए टू क्या है हमारा एट और थ्री, तो एट और थ्री को भी मेंशन करो, ये एट और ये थ्री। लास्ट में हमारी कांस्टेंट टर्म जिसे तो हम यहाँ पर वन के अपॉन में लिख देंगे सारी चीजों को। ये मेथड है बच्चों, आपको याद ही रखना पड़ेगा। तो अभी तो रिपीट होगा एट और थ्री, और साथ में क्या आता है B one upon B two, तो B one upon B two क्या है हमारा फाइव और टू, तो यहां पर आ जाएगा फाइव और टू। ये लो, अब सब पता है आपको क्या करना है आगे, ये इसके साथ, ये इसके साथ, ठीक है। तो देखो करो, कैसे करोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। देखो सीधा सीधा प्रोसेस है ये, यहां पर देखो x के नीचे पूरा ये आ जाएगा, y के नीचे वन के नीचे, ठीक है। सेम काम हमें यहां पर करना है, ठीक है। तो x अपॉन देखो क्या आएगा, फाइव टू जा फाइव फोर जा सॉरी ट्वेंटी माइनस का, फिर माइनस साइन लगता है और एटीन हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू में y, फिर वही क्रॉस इधर से इधर और इधर से इधर, तो माइनस नाइन इंटू थ्री करोगे तो माइनस ट्वेंटी सेवन, ये y अपॉन माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा बच्चों, बीच में माइनस साइन आता है, ठीक है, फोर एट जा थर्टी टू, लेकिन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा बच्चों, याद रखना, ठीक है, इक्वल टू वन अपॉन, यहां पर भी वही पहले एट को टू से करोगे तो एट टू जा सिक्सटीन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो लिख दो यार एट टू जा सिक्सटीन माइनस फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये लो। अब क्या करो बच्चों, पहले इसको और इसको ले लो, फिर इसके साथ इसको ले लो। तो देखो एक बार और सॉल्व करके लिख लो इन सबको, x अपॉन माइनस एट और three thirty eight equal to y upon, देखो minus twenty seven plus thirty two, तो कितना आएगा फाइव आएगा, थ्री ये रहा टू वो रहा, थ्री और टू फाइव प्लस का, और साथ ही साथ यहां पर और क्या है वन अपॉन में वन ही है यहाँ तो और कुछ है ही नहीं, वन अपॉन वन। तो देखो सीधा सीधा यहां से x की वैल्यू तो निकल के आ जाएगी बच्चों माइनस थर्टी एट और y की वैल्यू निकल कर आ जाएगी डायरेक्ट फाइव। तो ये हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। देख पा रहे हैं आप, x की वैल्यू सीधा सीधा क्या निकल कर आई माइनस थर्टी एट वहां जाएगी, y की वैल्यू सीधा सीधा फाइव, ठीक है। बस ये प्रोसेस आपको याद रखना है, बाकी इस क्वेश्चन में और कुछ भी नहीं है। एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दूं मैं आपको ये question, eight x plus five y तो माइनस नाइन इधर ले लिया, ये three x plus two y minus four को हमने इधर ले लिया। उसके बाद हमारे प्रोसेस के अकॉर्डिंग हमने इन्हें अरेंज किया, तो देखो फाइव और टू तो माइनस नाइन माइनस फोर, देखो फाइव और टू माइनस नाइन माइनस फोर ये करना होता है। फिर y की वैल्यू आएगी तो y के लिए ये छिपाना होता है, माइनस नाइन माइनस फोर के साथ एट थ्री आ जाएगा, माइनस नाइन माइनस फोर के साथ एट और थ्री आ गया, ठीक है। फिर वही एट और थ्री को रिपीट करके फाइव फोर टू आ गया। उसके बाद फाइव थ्री जा माइनस का ट्वेंटी, ये माइनस माइनस एक काम नहीं किया क्या बच्चों हमने, हाँ देखो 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 ये माइनस माइनस था यहाँ पर, तो माइनस माइनस प्लस होता है, आया समझ। तो यहाँ पर ये माइनस माइनस हमें प्लस करना है, तो देखो यहाँ पर क्या बचने वाला है, देखो यहाँ पर माइनस ट्वेंटी है और प्लस का एटीन है, ठीक है, माइनस ट्वेंटी और नाइन टू जा एटीन होता है, लेकिन वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, माइनस का टू आने वाला है, ठीक है। बस इतना सही चेंज है, कोई दिक्कत नहीं है। तो x की वैल्यू मतलब हमारे पास माइनस टू आई है और y की वैल्यू कितनी आई है, फाइव। हाँ तो इसको थोड़ा सा मैं और एक्सप्लेन कर रहा था, तो ये x यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो गया, उसके बाद यहाँ पर माइनस फोर को एट से किया तो माइनस नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन किया पहले, और फिर माइनस माइनस यहाँ तो प्लस कर दिया हमने, एट फोर जा थर्टी टू, ये तो बहुत इजी इजी सी बात है, ठीक है। और यहाँ पर एट टू जा सिक्सटीन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन कर दिया। फिर ये यहाँ पर सोल्व करो माइनस टू आएगा, यहाँ सोल्व करोगे तो प्लस का फाइव आएगा और वहां प्लस का वन आएगा, और फिर ये एक्स की वैल्यू यहाँ से सीधा माइनस टू, वाई की वैल्यू सीधा प्लस। बस बहुत ईजी है यार, समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से आपको सारी चीजें, ठीक है। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बच्चों ये चैप्टर यहाँ पर विराम हो जाता है इसका, ठीक है। जो भी मेन मेन चीजें थी ना हमने, वो सारी की सारी हमने इस चैप्टर की डिस्कस कर ली है। क्लियर है मेरी बात? तो बच्चों मैं उम्मीद करूंगा कि आज आपने जो चैप्टर पढ़ा पूरा आपको सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो बच्चों इसी तरह से बने रहिए हमारे साथ। Motion Foundation चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है। आगे भी आपको ऐसे बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस मिलते रहेंगे। Thank you.